तो लो जी बज़रे हैं सुबह के पांच और हम लोग बैटे हैं होट एर बैलून की फ्लाइट लेने के लिए और हम आज आए हैं रेना टूस के साथ तो जी सेफटी ब्रीफिंग और सुबह के ब्रेकफास के बाद सभी को ट्रांसफर किया गया डेजर्ट एरिया में जहां से ये बलून फ्लाइट उड़ाई जाएंगे तो देखी ये है वो ट्रेलर जिस पर बलून आता है ये बलून बहुत बड़ा होता है एक बलून में साथ के साथ से बीस से लेकर पचास लोग तक भी ट्रैवल करते हैं और यहां पर ये है बलून फ्लाइट डी एकस बी की टीम जो की हमारी बकेट को बलून की बकेट को रेड़ी कर रहे हैं फ्लाइग करने के लिए तो देखिए जो लोग पहले आयते हैं उनकी फ्लाइट्स आ लड़ी आ उपर जाना स्टार्ट हो चुकी है तो नौ इस आवर टर्न तो गेट फिट इंटो बकेट सो देखिए प्लाइट बलून तो स्टार्टिंग में बहुत ही ट्रीकी होता है आपको अजीव लगता है क्योंकि आपको जैसे बैड पे लेटते हैं ऐसे लेटना होता है बकट के अंदर क्योंकि बलून अभी फ्लाइट रहता है दिरे दिरे बलून में हवा बरी जाती है बलून सीधा होता है उसके बाद आपकी बैकट सीधी होती है और उसके बाद वो लिफ्ट करना स्टार्ट करते है तो लो जी बैकट अब सीधी हो चुकी है और बलून पूरा फूल चुका है रेडी है और कैप्टन उसको त्यार कर रहा है फ्लाइट के लिए और बलून को हवा में लिफ्ट करने से पहरे सबी पसेंजर को सेफटी बैल लगा जाती है तो लो जी आलेडी लिफ्ट हो चुका है बलून और हम हवा में आ चुके यहां से देख सकते हैं कितना अच्छा नजारा आ रहा है नीचे और भी फ्लाइट से जो रेडियो उपर आने के लिए और सामने संद्राइस का जो भी आ वो तो बहुत ही मस लग रहा है होट एर बलून का सारा जो बैलंस है वो कैप्टर की हाथ में रहता है पूरा कंट्रोल करता है बार बार उसमें होट एर डालता रहता है ताकि उसका बैलंस बना रहे और उसकी पुजिशन बनी रहे तो जैसे कि हमारे कैप्टर ने बताया दुबई में होट एर बलून की मैकसिमम हाइट 4000 फीट तक रहती है और 4000 फीट से उपर रहता है एरोपलेन के रिये जैसे कि आप देख सकते है एक फ्लाइट है जो कि आलोडी दुबई में लेंडिंग कर रही है और व्यू की बात करें तो इससे अच्छा नजारा आज तक दोई में हमने नहीं देखा था इस होट एर बलून की फ्लाइट का टोटल डुरेशन टोटल टाइम 40 से लेकर 45 मिनिट तक रहता है वाव इट्स अमेजिंग व्यू फ्रॉम हेर सी आप देख सकते हैं जो फ्लाइट हमसे पहले गए थी वो अभी लैंड हो रही है इसके लैंडिंग में ठीकी रहती है क्योंकि एक बार ये ग्राउंड को टच करने के बाद रहा ड्राइग होकर जाता है वाव और लैंडिंग के टाइम तो ये और भी अमेजिंग लग रहा है क्योंकि बलून सैंड ड्यून के बिलकुल नजदीक होकर जाता है और ये बैलून फ्लाइट जो है ये एक रिजर्व एरिया है यहां पर वाइड लाइफ रिजर्व है यहां पर आपको वाइड लाइफ भी देखने को मिलती है रीज़गे लाइड प्रष्म झालंड़ से र मजवड़गेगे संवस्थ-स दो bunkिसे अर्दीוס, अथे बैलडा रिद रहा है जonders आएिस लएड का इच्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट 파र लाइजिया के वके स्वाइड बूचर्ट्ट्र के बालाइट ले करिंडा है okay one two three four up one is coming in my eye हाण है दूना वो मैं तुट वो मैं शुट वो अजया अजया वो है अजया लो पला कुपन उर वो अजया आप देहराइ हाँ बालू फ्लाइट आप धाइट बालू फ्लाइट उड़ने की जगह है वो तो फिक्स होती हैं पर वो कहां पर उतरेगा वो हवा के उपर डिपैंड करता है और कभी-कभी आपको 50 क्लोमेटर आ कि कम आण है यहां यहां पर ब्रेकफास्ट का बहुत अच्छा अरेंजमेंट कर रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं सब्सक्राइब ब्रेकफास्ट के और उसके बाद यहां पर इतना चाम को ब्रेकफास्ट भी सर्व किया जा रहा है और यहां पर आप फॉलकन के साथ फोटो भी खिचबा सकते हैं और देखिए सबी पेसेंजर्स को फ्लाइट का सर्टिफिकेट भी दिया जाता है जो कि पाइलेट के दुवरा साइन किया जाता है अगर आप भी एक्सपीरिस लेना चाहते हैं तो हमारे कूपन कोड आर आई टी जट फोटीन के साथ आप बुक कर सकते हैं रहना टूर्स के साथ यह फ्लाइट और इंजोई कर सकते हैं लाइक शेर और कमेंट थैंक यू वेरी मुथ कीप सपोर्टिंग